देश का लोग प्रिये शो बिग बॉस 13 के विनर रह चुके मशूर टीवी एक्टर सिध्धा शुकला का निधन हो गया है जानकारी के मुताबिक 40 साल की उम्र में सिध्धा शुकला का निधन हाट अटेक की वजह से हुआ है सिध्धा शुकला के शव का पंच नामा कूपर अस्पताल में किया जा रहा है सिध्धा शुकला कल रात दवाई लेकर सोई और सुबह नहीं उठे सिध्धा शुकला टीवी का जाना माना नाम थे और सोचल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते थे वहीं सिध्धार शुकला के काम की बात करें तो उन्होंने एक फेने स्क्रीम के एड में भी काम किया इसके बाद सिध्धार्थ को टीवी शो बाबुल का आगन छूटे ना में लीड रोल मिला हाला की सिध्धार शुकला को पैचान कलर्स टेलिवीजन के शो बाली का वधु में शिव का किरदर ने भाकर मिली सिध्धार शुकला इसके बाद कलर्स के ही एक शो दिल से दिल तक में रश्मी देशसाई के साथ नजर आए शो में दोनों की जोड़ी को खोब पसंद किया किया सिध्धाश शुकला ने साल 2013 में डांस रियालिटी शो जलक दिखलाजा में भी हिस्स लिया था सिध्धाश शुकला ने अपने 40 में जनम दिन के मौके पर सोशल मीडिया पर रश्मी देशाई, पारस छाबडा, माहिरा शर्मा, विशाल आदेत्य सिंग को टैक करते हुए एक पोस्ट किया था जिसमें लिखा था मैं आधिकारिक तोर पर 40 साल का हो गया हूँ, लेकिन अभी बुढ़्धा नहीं हुआ हूँ बता दें कि टेलिविजन के सबसे चर्चित अभिनेताओं की लिस्ट में शुमार सिध्धार शुकला का जनम 12 दिसंबर 1980 को हुआ था सिध्धार शुकला टेलिविजन के सबसे चर्चित शो बिग बॉस के सीजन 13 में नजर आई थे इतना ही नहीं उन्होंने इस शो की ट्रॉफि भी अपने नाम की थी सिध्धार तब ही से सभी लोगों के पसंदीदा बन गए थे साल 2004 में एक बार मा के कहने पर सिध्धार ने मौडलिंग प्रतियोगीता में हिस्सा लिया था हाला कि सिध्धार थामिशा से ही बिजनिसमेन बनना चाते थे बहरहाल उनके निधन से टेलिविजन जगत में शो की लहर चाई हुई है बिरो रिपोर्ट सत्य खबर